हिंदी कक्षा आठवीं, घटक छठा, ज़रा प्यार से बोलना सीख लीजिए। ज़रा प्यार से बोलना सीख लीजिए गज़ल के रचनाकार है रमेश दत्त शर्मा। रमेश दत्त शर्मा जी का परिचय। रमेश दत्त शर्मा जी का जन्म उन्नीस में जलेसर, एटा, उत्तर प्रदेश में हुआ था। उनकी मृत्यु 2012 में हुई। शर्मा जी 50 वर्षों से पत्र पत्रिकाओं, रेडियो और टीवी के माध्यम से वैज्ञानिक दृष्टिकोण का प्रचार प्रसार करते रहे। उन्हें विज्ञान लेखन में दर्जन से अधिक पुरस्कार मिले हैं। वे कक्षा सातवीं, आठवीं से ही स्थानीय मुशायरों में चचा जलेसरी के नाम से शिरकत करने लगे थे। पद्य संबंधी प्रस्तुत गज़ल के शेरों में शर्मा जी ने प्रेम से बोलना, सही समय पर बोलना, बोलने से पहले विचार करना, आत्मनियंत्रण रखना, मधुर भाषी होना आदि गुणों को अपनाने के लिए प्रेरित किया है। उनका मानना है कि हमेशा होठ सीकर बैठना उचित नहीं है। आवश्यकतानुसार आक्रोश प्रकट करना भी ज़रूरी है। तो आज हम सीखेंगे, ज़रा प्यार से बोलना सीख लीजिए। वाणी में शहद घोलना सीख लीजिए, ज़रा प्यार से बोलना सीख लीजिए। चुप रहने के यारो बड़े फायदे हैं, जुबा वक्त पर खोलना सीख लीजिए। कवि रमेश दत्त शर्मा जी हमें बताना चाहते हैं कि कि हे मानव, अपनी वाणी में शहद जैसी मिठास घोलना सीखो। वे कहते हैं कि मधुर भाषी बनो। जब भी किसी से बात करो, मीठे शब्दों में बात करो। जब भी बोलो तो प्यार से बोलो, अर्थात मधुर भाषी बनो, मीठा बोलो, अपनी बोली में शहद घोलो।
वे यह भी कहना चाहते हैं कि जब आवश्यकता हो तभी बोलो। जहाँ पर आवश्यकता न हो, वहाँ पर बोलने का कोई फ़ायदा नहीं है। अनेक अवसर ऐसे होते हैं जहाँ पर हमारे सलाह मशवरा की कोई आवश्यकता नहीं होती और जहाँ पर आवश्यकता नहीं होती, वहाँ पर जब हम सलाह मशवरा दिया करते हैं तो वहाँ पर उस सलाह मशवरा की ज़रूरत नहीं होती। तो उस समय चुप रहने के अनेक लाभ है, फायदे हैं। वहाँ पर चुप रहना ही बेहतर होता है। क्यों बेहतर होता है? तो अगर हम वहाँ पर चुप रहेंगे तो हमारी ऊर्जा बचती है, हमारे अंदर की ऊर्जा बचेगी, उसी के साथ साथ हमारा समय बचेगा। और जब ये ऊर्जा बचेगी, समय बचेगा, तब उस ऊर्जा और समय को हम किसी सकारात्मक कार्य में लगा सकते हैं। इसीलिए जहाँ पर ज़रूरत हो वहाँ पर ही अपनी ज़ुबान को खोलना चाहिए। ज़ुबान यानी वाणी। कुछ कहने से पहले ज़रा सोचिए, ख़यालों को खुद तोलना सीख लीजिए। ख़याल यानी विचार। तू तड़ाक हो या फिर हो तू तू मैं मैं, तू तड़ाक हो या फिर हो तू तू मैं मैं, अपने आप को टोकना सीख लीजिए। टोकना यानी रोकना। कवि कहते हैं कि किसी को भी कुछ भी कहने से पहले अपनी बात पर विचार करना सीख लीजिए। पहले अपनी बात पर विचार करो और फिर बोलना सीखो। बोलने से पहले अपने शब्दों को तौलने की आदत बनाओ। ऐसा ना हो कि आपकी बातें सामने वाले को दुख पहुंचाए, क्योंकि तलवार से हुआ घाव देर सवेर भर ही जाता है, लेकिन कटुवाणी से हुआ घाव कभी नहीं भरता। समय असमय हमें याद आकर पीड़ा पहुंचाता है। इसीलिए कुछ भी कहने से पहले शब्दों को तोलना होगा, उस पर विचार करना होगा और बाद में बोलना होगा।
इसलिए यदि बातचीत के दौरान वैचारिक मतभेद हो भी जाते हैं, तू तू मैं मैं हो भी जाती है, एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप की स्थिति उत्पन्न हो भी जाती है, तो उस समय क्या करना है? तो अपने आप को टोक कर चुप रहना है। अगर ऐसी स्थिति वहाँ पर आती है, मतभेद होते हैं, एक दूसरे पर हम आरोप प्रत्यारोप लगाते हैं, तो तू मैं मैं होती है, तो उस समय खुद को वहाँ पर थोड़ा सा रोकना होगा। और अगर ऐसा करोगे तो ये जो मन पर घाव लगेंगे बाद में कटुवाणी से, वह घाव नहीं लगेंगे। इसीलिए सोचकर बोलना ही उचित होता है। रमेश दत्त शर्मा जी आगे कहते हैं कि पटाखे की तरह फटने से पहले रोशनी के रंग घोलना सीख लीजिए। कटु वचन तो सदा बोते हैं कांटे। कटु यानी कड़वे, वचन यानी बोल, कटु वचन कड़वे बोल। कटु वचन तो सदा बोते हैं कांटे, मीठी बोली के गुल रोपना सीख लीजिए। गुल यानी फूल, रोपना यानी लगाना, तो मीठी बोली के गुल रोपना सीख लीजिए। कवि का ये कहना है कि किसी भी परिस्थिति में दूसरे पर क्रोध में फट पड़ने के स्थान पर प्यार का प्रकाश फैलाना कहीं उचित है। ऐसा क्यों? क्योंकि क्रोध की प्रतिक्रिया में क्रोध ही मिलेगा और बात हाथ से निकल जाएगी। तो पटाखे की तरह फटने से पहले यह बात ज़रूर सोचिए कि उसमें रोशनी के रंग कैसे घोले जा सकते हैं, प्रकाश कैसे फैलाया जा सकता है। यह तथ्य कभी नहीं भूलना चाहिए कि कड़वी बोली हमेशा संबंध बिगाड़ती ही है। इसीलिए कवि कहते हैं कि कटु वचनों से कांटे ही मिलते हैं।
कटु वचन ऐसे बीज है जिनके फलस्वरूप कांटों रूपी फ़सल ही मिलती है। अगर कांटे बोएँगे तो फ़सल भी कैसे आएगी? कांटों रूपी। अगर कटु वचन बोलेंगे तो हमें बदले में कटु वचन ही मिलेंगे। कटु वचनों का त्याग करके मीठी बोली फूल के पौधे लगाओ। यानी मीठी बोली रूपी फूल के पौधा, पौधे लगाने के लिए यहाँ पर हमें कवि कह रहे हैं। कांटों को नहीं बोना है तो क्या करना है? मीठी बोली रूपी फूल के पौधे हमें लगाने हैं। यानी अगर मीठा बोलोगे तो बदले में हमें भी मीठी वाणी ही मिलेगी। तो मीठी बोली के गुल वहाँ पर रोपना है, लगाना है, ताकि बदले में फल के स्वरूप हमें भी मीठी बोली ही मिले। कवि आगे कहते हैं कि बात बेबात कोई चुभने लगे तो। बेबात यानी बिना बात। बात बेबात कोई चुभने लगे तो बदलकर उसे मोड़ना सीख लीजिए। ये किसने कहा होठ सीकर के बैठो? सीकर यानी सिलकर। ये किसने कहा होठ सीकर के बैठो? ज़रूरत पे मुँह खोलना सीख लीजिए। मुँह खोलना यानी अपनी बात कहना। ज़रूरत पे मुँह खोलना सीख लीजिए। कवि कहते हैं कि यदि बात करते करते कोई ऐसा प्रसंग आ जाए कि किसी की बात आपको या आपकी बात दूसरों को चुभने लगे तो बात को प्यार से मोड़ पर लाना सीखो। वहाँ पर ही उस बात को मोड़ना है। और ऐसा करने से क्या होगा कि उस समय जो वातावरण की कटुता है वह दूर हो जाएगी। वह बात थोड़ी सी दूर हो जाएगी, उसमें जो कटुता है वह दूर हो जाएगी। पर उसी के साथ साथ ही इस बात का भी ध्यान रखना चाहिए कि हमें अनुचित बात पर होठ सीकर यानी चुप भी नहीं बैठना चाहिए। अगर कोई अनुचित बात है और वहाँ पर हम चुप बैठे तो ऐसा भी नहीं होना चाहिए। अगर कोई अनुचित बात हो रही है तो वहाँ पर चुप भी नहीं बैठना है। कहीं कोई किसी प्रकार का अन्याय कर रहा हो या अत्याचार हो रहा हो तो उस समय चुप रह जाना भी अन्याय ही होगा। हमें ऐसी परिस्थिति में डटकर जोरदार शब्दों में उसका विरोध करना चाहिए।
यानी जहाँ पर ज़रूरत ना हो, वहाँ पर भले ही हम चुप रहे, लेकिन हम अगर देख रहे हैं कि कहीं पर अन्याय हो रहा है, अत्याचार हो रहा है, तो ऐसी परिस्थिति में हम चुप नहीं रहेंगे। उस समय हम उसका डटकर जोरदार शब्दों में विरोध करेंगे। तो ज़रूरत पर मुंह खोलना भी सीख लेना चाहिए, ये कवि का कहना है। स्वाध्याय।